नमस्कार दोस्तों मेरे एक मित्र कल मुझसे मिले और मुझसे पूछा कि भाई मेरा बेटा 12th के एक्जाम्स दे रहा है और वो Cinema फिल्ड में आना चाहता है चूंकि मैं इस फिल्ड को बिलोंग करता हूं तो उन्होंने मुझसे पूछा कि भाई कुछ गाइडिंस दो कुछ टिप्स दो कि उसे कैसे बताया जाए तो जो मैंने टिप्स उसको दी वही टिप्स मैं आज आपके साथ शेर कर रहा हूं तो दोस्तों अगर आप लोग सिनेमा फिल्ड में एक्टिंग फिल्ड में आना चाह रहे हैं या एक्टर बनना चाह रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है आप एक्टर बनना चाहते हैं आप एक्टिंग करना चाहते हैं और एक्टिंग सीखना चाहते हैं आज कल बहुत सारी जगह पर आपने देखा ह लिए आपको करना क्या है सबसे पहले तो अपने मोबाइल फोन से रील्स बनाते हैं फिर लिप सिंग करते हैं उन्हें शेर करते हैं आपके फॉलोवर्स बढ़ जाते हैं लेकिन क्या यह आपका यहीं तक सीमिट के रहता है नहीं आप चाहते हैं कि मैं बड़े परदे पर आती रिजेक्शन मिलता है या फिर कुछ ऐसा रोल ओफर होता है जो कि आप करने के चुक नहीं है पर यह होता क्यूं है कभी आपने अकेले में बैठके सूचा कि ऐसा मेरे साथ हो क्यूं रहा है मैं तो बहुत अची एक्टिंग करता हूं लोग मेरी वीडियो को लाइक करत हैं तो हो क्या रहा है अब जब आप इंट्रस्पेक्ट करेंगे अपने आपको तो आपको पता चलेगा कि आपकी कमी कहा आ रही कमी आ रही है कि आप उस क्राफ को अच्छी तरह से नहीं जानते हैं आप एक्टिंग की जो टेक्टिक्स हैं उनको नहीं जानते हैं अब इस क के टेखनीक चिखाई जाती witch cinematic sense डिवलिप किया जाता है आपके अंदर और यह cinematic सेंस जब आपके अंदर अधिक हो जाता है तब एक अच्छे एक्टर बन जाते और मार्केट में याले की फिल्ड में अगर आप एक्टिंग नहीं भी कर रहे हैं तो एक्टिंग से जो आपके अंदर की ये creativity है उसे निखारने की पूरी पूर जोर कोशिश करते हैं और आपकी उस creativity को उस craftsmanship को आपके अंदर वो cinematic sense जगाते हैं description के नीचे आप देख सकते हैं हमारे numbers हैं जहां पर आप हमारे councils के साथ बात कर सकते हैं आपके अंदर जो भी queries हैं उन्हें आप पूछ सकते हैं चाहें तो आप हमारे यहां पर visit कर सकते हैं हमारे faculties के साथ मिलके अपनी queries को पूछ सकते हैं और हल कर सकते हैं और अगर आप और किसी courses के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को subscribe कर लीजिए, share कीजिए और bell icon का बटन भी दबा लीजिए मैं आप लोग के साथ और courses के बारे में फिर मिलूँगा next videos में, thank you